Hey all dear student, most welcome all of you in medical pulse NEET channel. तो ऑल डियर स्टूडेंट, टुडे हम लोग डिस्कस करेंगे AIIMS BSc nursing entrance exam 2024 application form के बारे में। तो आप लोग के लिए जो BSc nursing, post basic BSc nursing and MSc nursing courses के लिए जो एम्स की तरफ से बीएससी नर्सिंग का फॉर्म आने वाला था, एडमिशन फॉर्म आने वाला था, वह रिलीज हो चुका है। तो उसी के बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं admission notice for BSc honours nursing, BSc nursing, post basic BSc nursing, BSc paramedical courses and MSc nursing, MSc courses, MSc in biotechnology for session August 2024 at AIIMS New Delhi and other AIIMS में जो है एडमिशन के लिए आ गया है। तो उसी के बारे में आज हम यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं schedule for under graduate courses के बारे में। तो यहाँ पे जो schedule for under graduate courses के लिए दिया गया है, इस फॉर्म को जो आप जब आप फिल करेंगे तो उसमें भी कई स्टेप होंगे और उसमें जो आप फॉर्म फिल करेंगे वो जो अलग अलग डे आपको जाके वहाँ पे फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। तो जो सबसे पहला स्टेप आएगा आप लोग का बेसिक रजिस्ट्रेशन का जो है, तो BSc nursing and post basic BSc nursing, BSc paramedical courses में जो एडमिशन के लिए जो आप लोग को बेसिक रजिस्ट्रेशन करना होगा, उसकी डेट जो होगी वह स्टार्टिंग डेट वह जो है पाँच तीन दो हज़ार चौबीस से लेके जो है पाँच तीन दो हज़ार चौबीस से लेके आप जो है चार चार दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक यह प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। Then next step आता है आप लोग का generation of code for final registration for BSc honours nursing, BSc nursing post basic BSc paramedical courses के लिए 2024 only for those whose basic registration is accepted. तो सेकेंड इस जो सेकेंड प्रोसेस है, सेकेंड स्टेप है फॉर्म को फिल करने का, उसमें जो कोड जनरेट होगा वह उन्हीं कैंडिडेट के लिए जनरेट होगा जिनका फर्स्ट स्टेप में फॉर्म जो है एक्सेप्ट रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है एक्सेप्ट किया गया होगा एम्स के द्वारा। तो उसकी जो स्टार्टिंग डेट है फिल करने की वह जो है बारह तीन दो हज़ार चौबीस से लेके आप लोग जो है बारह चार दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक इस स्टेप को कंप्लीट कर सकते हैं। Then next step आता है आप लोग का final registration, payment of fee and city choice only for those who have generated code for final registration. तो यह स्टेप उन्हीं के लिए, मतलब यह प्रोसेस जो है उन्हीं के लिए होगा जिनका जो है जो कोड जनरेट हुआ होगा, जिनका कोड जो है फाइनल रजिस्ट्रेशन के लिए जो कोड जनरेट हुआ होगा वह एक्सेप्ट किया होगा, उन्हीं के लिए जो है यहाँ पे आएगा। तो इस स्टेप में आपको जो है फ़ी पेमेंट करना और जो आपका अपने लिए जो एंट्रेंस एग्जाम सिटी चूज करना कि आप जो किस सिटी में एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं। तो इसका स्टार्टिंग डेट जो है इस प्रोसेस के लिए वह बारह तीन दो हज़ार चौबीस से लेके जो है बारह चार दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक जो है इस प्रोसेस को आप कर सकते हैं। Then आ जाता है आप लोग का schedule for post graduate courses के लिए, जैसे कि post basic BSc nursing M S, मतलब जो एमएससी नर्सिंग कोर्सेज है इसके लिए और जो मास्टर इन बायोटेक्नोलॉजी कोर्सेज के लिए यहाँ पे। तो यहाँ पे दिया है basic registration for MSc nursing, MSc in biotechnology, MSc courses 2024 के लिए।
तो जो इसका स्टार्टिंग डेट है इस इस स्टेप को कंप्लीट करने की वह जो है पाँच तीन दो हज़ार चौबीस से लेके आप लोग जो है चार चार दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक इस स्टेप को कंप्लीट कर सकते हैं। Then next step आता है आप लोग का अगला step, generation of code for final registration for MSc nursing, MSc in biotechnology, MSc courses 2024 only for those whose basic registration is accepted. तो जो हमने एबव अभी बताया था वही पे यहाँ पे भी वही जो है रूल्स दिया गया कि जिनका जो है बेसिक रजिस्ट्रेशन एक्सेप्ट किया होगा उन्हीं के लिए जो सेकंड स्टेप में कोड जनरेट होगा। तो इस, इसको, इस प्रोसेस को कंप्लीट करने का जो डेट है वह बारह तीन दो हज़ार चौबीस इसका स्टार्टिंग डेट है और क्लोजिंग डेट जो है बारह चार दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक ही कंप्लीट कर सकते हैं। Then next step आता है आप लोग का final registration, payment of fee and city choice only for those who have generated code for final registration. तो इसका भी स्टार्टिंग डेट है बारह तीन दो हज़ार चौबीस से लेके बारह चार दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर सकते हैं। Then यहाँ पे दिया all applicant are required to visit the website. सभी एप्लीकांट को आवश्यकता है कि वह जो वेबसाइट को विजिट करते रहे, जो कि वेबसाइट है W W dot AIIMS exams dot academic dot in regularly since all subsequent corrigendum addendum updates will only be upload on the website. मतलब सभी अपडेट के लिए आपको जो डेली इस वेबसाइट पर विजिट करना चाहिए। सभी स्टूडेंट को जो भी इस फॉर्म को फिल किए होंगे, मतलब जिस भी कोर्स करने के लिए आप मतलब जो है स्टूडेंट फॉर्म फिल किए होंगे, जो भी स्टूडेंट फॉर्म फिल कर दिए अगर उन्हें अपडेट डेली के अपडेट देखना है तो उन्हें जो डेली एम्स का जो वेबसाइट है उस पर जो विजिट करना होगा। Then यहाँ पे बात कर लेते हैं हम लोग जो है इसका फीस कितना लगेगा, एप्लीकेशन फॉर्म फ़ी कितना है। तो यहाँ पे देख लीजिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यहाँ पे बात करते हैं तो जो BSc nursing honours honours BSc nursing, BSc nursing honours होता है वह सिर्फ फीमेल के लिए ही होता है। Then उसके बाद दिया गया है both male and female for BSc post basic BSc nursing. तो जो BSc nursing post basic BSc nursing होता है उसके लिए जो एलिजिबल कैंडिडेट है वो मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। लेकिन जो बीएससी नर्सिंग हॉनर्स है उसको सिर्फ फीमेल ही फिल कर सकती हैं। एंड बात करते हैं यहाँ पे दिया गया है बीएससी नर्सिंग हॉनर्स जो एग्जाम डेट है आप लोग का आठ जून दिया गया है। And BSc nursing post basic BSc nursing का जो एग्जाम डेट है वह जो है बाईस जून बाईस जून दो हज़ार चौबीस जो है दिया गया है। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म फ़ी कितना लगेगा। तो यहाँ पे दिया गया जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट के लिए जो है एप्लीकेशन फॉर्म जो है टू थाउजेंड दो हज़ार रुपये है। And S C S T E W S के लिए जो एक हज़ार छः सौ सोलह सौ रुपये जो है एप्लीकेशन फॉर्म फ़ी है S C S T E W S candidate के लिए। और general and O B C candidate के लिए दो हज़ार रुपये है एप्लीकेशन फॉर्म फ़ी। Then यहाँ पे बात करते हैं आप लोग का जो एंट्रेंस एग्जाम होगा बीएससी होन्स नर्सिंग के लिए, तो इनका जो एंट्रेंस एग्जाम होगा वो ऑनलाइन मोड में होगा। ड्यूरेशन जो मिलेगा एंट्रेंस एग्जाम पेपर को सॉल्व करने के लिए वह दो दो घंटे का आपको टाइम मिलेगा। जो क्वेश्चन पेपर आएगा और इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज में आएंगे। किस सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो आप लोग के जो physics, biology, chemistry and general knowledge subject से जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एंड नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होंगे आप लोग के वह हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे आपके। टोटल मार्क्स जो होगा आप लोग के एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन का बाद जो है हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे एंड हंड्रेड क्वेश्चन भी रहेंगे।
तो मार्किंग स्कीम क्या है? अगर आपका एक क्वेश्चन सही है तो उसके लिए आपको चार नंबर दिया जाएगा। अगर आपका पहला सही है पर दूसरा गलत है तो पहले के चार में से जो है एक जो है एक नंबर जो है कट कर लिया जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा। तो यहाँ पे निगेटिव मार्किंग, जो निगेटिव मार्किंग है उसकी प्रोसेस यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम में लगाया गया है। निगेटिव मार्किंग, ऋणात्मक मार्किंग के जो प्रोसेस है लगाया गया है। देन यहाँ पे जो section physics, biology, general chemistry and general knowledge, मतलब वही जो हमने आपको ऊपर अभी बताया वही मतलब इन सभी सब्जेक्ट से जो आप लोग से एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन जो है पुटअप किया जाएगा। देन बात करते हैं यहाँ पे जो है हम पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग की। तो post basic BSc nursing candidate का जो एंट्रेंस एग्जाम होगा ऑनलाइन मोड होगा। ड्यूरेशन जो रहेगा नब्बे मिनट का टाइम मिलेगा आपको। जो क्वेश्चन पेपर का लैंग्वेज रहेगा हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आएंगे आपके क्वेश्चन सारे। एंड जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा एंट्रेंस एग्जाम में तो आप लोग के नर्सिंग सब्जेक्ट जो है medical, surgical nursing, fundamental of nursing, paediatric nursing, obstetric nursing and midwifery, psychiatric nursing, community health nursing and जो professional trends in nursing, number of मतलब इत्यादि से जो है आप लोग के एंट्रेंस एग्जाम में जो है क्वेश्चन, जो क्वेश्चन है वह पुटअप किया जाएगा। देन आता है नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहेंगे post basic BSc nursing candidate के, तो उनके जो एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे नंबर ऑफ क्वेश्चन वह सेवेंटी क्वेश्चन रहेंगे, जो कि MCQ multiple choice based question रहेंगे। देन टोटल मार्क्स जो आप लोग का सेवेंटी क्वेश्चन आएगा, जो कि सेवेंटी मार्क्स सेवेंटी नंबर का जो है आप लोग का क्वेश्चन भी रहेगा। तो सत्तर प्रश्न आएंगे जो कि सत्तर नंबर के रहेंगे। देन यहाँ पे भी निगेटिव मार्किंग, जो निगेटिव मार्किंग की प्रोसेस है यहाँ पे भी निगेटिव मार्किंग की माइनस वन हो जाएगा। इसके लिए जो यहाँ पे आप लोग का रूल लगा है कि मतलब निगेटिव मार्किंग की प्रोसेस इसमें लगा है। तो डियर स्टूडेंट, अगर आप लोग को कोई डाउट हो, कोई मतलब कन्फ्यूजन है तो आप लोग वीडियो में कमेंट कीजिएगा। जुड़े रहिए हमारे चैनल MEDICAL PULSE NEET के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में next update and next question के साथ। डियर स्टूडेंट, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe my channel MEDICAL PULSE NEET.